Hi guys, last video में हमने आपको बताया था कि अच्छी खबर आपका है, आयुष यूनिवर्सिटी से जल्द जारी होगा एफिलिएटेड लिस्ट, ठीक है, BSc MSc और post basic bsc nursing के लिए प्रवेश की प्रक्रिया जल्द हो सकता है शुरू। इस पर हमने आपको वीडियो बना के दिया था। उसके बाद आपके बहुत सारे कमेंट आए और उस कमेंट में सबसे ज़्यादा कमेंट ये था कि नर्सिंग का मेरिट लिस्ट या काउंसलिंग शेड्यूल कब आएगा, ठीक है। तो आइए इसी पर हम बात करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको सर्च करना है CGDME, मतलब Chhattisgarh director of medical education, जो आपका नर्सिंग का क्या करा रहा है इस बार काउंसलिंग कराने का जो जिम्मेदारी है हर बार इन्हीं का रहता है, लेकिन इस बार डायरेक्ट जिम्मेदारी इनका है, ठीक है। cg vyapm का कोई रोल तो था नहीं इस साल का, डायरेक्ट इनका जिम्मेदारी है। तो इनके ऑफिशियल साइट पर हम आते हैं, यहाँ पे लिखता है director of medical education Raipur. थोड़ा और आपको नीचे आना है, आपको काउंसलिंग के लिए देखना है तो आप डायरेक्ट यहाँ पे काउंसलिंग ना क्लिक करके bsc nursing को क्लिक करिए। काउंसलिंग को क्लिक करेंगे तो आपको एमबीबीएस वगैरह सब चीज़ का दिखाएगा। हम ओनली नर्सिंग में देखना चाहते हैं तो हम bsc nursing को क्लिक करते हैं। जब आप इसको क्लिक करेंगे तो ये Director of medical education का ऑफिशियल साइट ओपन होगा। यहाँ पे bsc nursing के साथ साथ जितने भी नर्सिंग पाठ्यक्रम है वो सभी का यहाँ पे शो अप होगा। लिंक bsc nursing के नाम से है, लेकिन शो सारी चीज़ों का होगा। तो लास्ट अपडेट आप यहाँ पे देख सकते हैं 22 सितंबर 2020 का है, जो कि आपका लास्ट नोटिफिकेशन आया हुआ है इनके द्वारा, जिसमें बताया गया था कि 7 अक्टूबर तक आपका डेट बढ़ गया है। उसके बाद से कोई भी अपडेट यहाँ से जो ऑफिशियली अपडेट होना चाहिए वो कुछ भी नहीं आया है, ठीक है। उसके बाद आपका 5% जो बढ़ा, ये सारी चीज़ें आपको मीडिया के थ्रू आपको पता चला है, इनके थ्रू यहाँ पे कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ है। मैं आपको इसको क्यों दिखा रहा हूँ, मैं आपको इसलिए यहाँ पे आपको विजिट करा रहा हूँ कि आगे का जो अपडेट होना है आपको यहीं पे आपको शो करेगा। यहीं पे आपका Director of medical education में जब आप सर्च बॉक्स पे आएंगे और यहीं पे आपका सारे काउंसलिंग के जो भी डेट्स होंगे, मेरिट लिस्ट होंगे, सारी चीज़ें आपको यहीं पे शो अप होगा, ठीक है। अब बात करते हैं आपका रुका क्या है, काम कहाँ पे रुका हुआ है, क्या काम अभी होना है। तो उसके लिए आपको सर्च करना पड़ेगा आयुष यूनिवर्सिटी छत्तीसगढ़। तो ये आपका ओपन होगा Pandit Deendayal Upadhyay memorial health science and Ayush university of Chhattisgarh. इनके ऑफिशियल साइट को जब आप क्लिक करेंगे तो पेज कुछ इस तरह से ओपन होता है। अब ये जो यूनिवर्सिटी है यही छत्तीसगढ़ में जितने भी नर्सिंग के कोर्स है, चाहे वो बीएससी हो, चाहे वो एमएससी हो, चाहे आपका post basic bsc nursing हो, इन सभी में जो सीटों का संख्या है, मान्यता जो लेना है, एग्जाम जो कंडक्ट कराना है, सेमेस्टर एग्जाम हो गया, ईयरली एग्जाम हो गया, रिजल्ट जो देना है, वो सारी चीज़ों का जो डेटा होता है, जो काम होता है, ये इनके अधीन है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको ये समझाना चाहता हूँ कि इस साल कितने सीटें बीएससी में होने वाली है नर्सिंग के लिए, कितने एमएससी में होने वाली है और कितने post basic bsc nursing के लिए होने वाली है। उन सभी का जो लिस्ट तैयार करने का जो आधिकारिक काम है वो इस यूनिवर्सिटी के पास है। उसके साथ साथ किस कॉलेज को बंद करना है, किस कॉलेज को चालू करना है, किस कॉलेज के मान्यता रद्द करना है, नहीं करना है, वो सारे ऑथोराइज्ड, वो सारे अधिकार इस यूनिवर्सिटी यानी कि आयुष यूनिवर्सिटी ऑफ छत्तीसगढ़ के पास है। यहाँ पे आपका रुका हुआ है कागज, यहाँ से आपका एफिलिएशन कागज निकलेगा। निकलेगा मतलब क्या कि वो लिस्ट निकलेगा कि कितने कॉलेज इस साल मान्यता दिया गया इस साल नर्सिंग का कोर्स के लिए कितने सीटें रखी गई हैं, यहाँ से जो लिस्ट निकलेगा, तो अब यहाँ से जब भी लिस्ट निकलेगा, आज कल परसों हफ्ता भर 5 दिन 10 दिन जब भी लिस्ट निकलेगा, वो लिस्ट आपका कहाँ आएगा, वो लिस्ट आपका यहाँ पे आएगा CGDME को आएगा। CGDME director of medical education को वो लिस्ट प्रोवाइड किया जाएगा। जब वो लिस्ट वहाँ पे प्रोवाइड होगा तो वहाँ पे ये क्या करेंगे, फिर से अपना शेड्यूल बनाएंगे और फिर आपका क्या होगा, 5 से 10 दिन के अंतर्गत आपका क्या होगा, काउंसलिंग का सारे डेट सारे शेड्यूल आपको जारी कर दिए जाएंगे। तो अभी कहा नहीं जा सकता कि कितना टाइम यहाँ पे मोटा मोटी लग सकता है, 10 दिन 15 दिन 20 दिन या ये पूरा नवंबर लग सकता है। बस आप वेट करिए। ज़्यादा अगर आपको डाउट आता है तो आप डायरेक्ट सर्च बॉक्स में दोनों जगह आप सर्च कर सकते हैं। मैंने आपको दोनों चीज़ों को यहाँ पे बताने की कोशिश की, बट फिर भी कोई ऑफिशियल डेटा आता है या मीडिया न्यूज़ आता है तो आपको बताया जाएगा।
वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेजेबल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम में आपका स्वागत है। मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। तब तक जय हिंद, जय भारत।